हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A15 phone में आप लोग स्प्लिट स्क्रीन को कैसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A15 phone है और इस फ़ोन में जो है आपको dual screen को यूज़ करना है, मतलब अपने स्क्रीन को जो आप लोग स्प्लिट करना चाहते हो, dual screen करना चाहते हो, जैसे कि अगर आपको जो है डुअल एप्लीकेशन को यूज़ करना है एक ही स्क्रीन पे, ठीक है गाइस, आधा आधा करके, मतलब आधा जो है यहाँ पर ऊपर एक एक एप्लीकेशन होगा और आधा नीचे दूसरा एप्लीकेशन होगा। तो कैसे आप लोग अपने स्क्रीन को स्प्लिट कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। split screen को यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन को आप लोग यूज़ करना चाहते हो split screen में, तो उस एप्लीकेशन को आप लोग पहले ओपन कर लीजिए। जैसे कि मैं गैलरी को ओपन करूँगा split screen में, तो मैं गैलरी को ओपन करूँगा, ओपन करने के बाद बैक कर दूँगा। उसके बाद ये जो गैलरी का एप्लीकेशन है वो बैक साइड में, मतलब बैकग्राउंड में चलेगा, तो बैकग्राउंड में ओपन कर लीजिए। उसके बाद बैकग्राउंड में देख सकते हैं गैलरी के ऊपर में एक लोगो देखने को मिलेगा गैलरी का, तो इस लोगो पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं open in split screen view, तो इस open in split screen view के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपका गैलरी यहाँ पर ऊपर चलेगा और नीचे आप लोग और एक एप्लीकेशन को चला सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है फ़ोन के एप्लीकेशन को चलाऊँगा, तो देख सकते हैं यहाँ पर फ़ोन का एप्लीकेशन नीचे चल रहा है और ऊपर की तरफ यहाँ पर गैलरी में सेम टाइम में रन हो रहे हैं। देख सकते हैं दोनों ही एक साथ में चल रहे हैं। मेरे जो स्क्रीन है वो स्प्लिट हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy A15 phone में आप लोग स्प्लिट split screen को यूज़ कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।